एनवायरमेंटल स्टडीज ये कहती हैं कि एक किलो एनिमल protein प्रोड्यूस करने के लिए आपको उस जानवर को छह किलो प्लांट protein खिलाना पड़ता है, जो कि हमारे एनवायरमेंट की सस्टेनेबिलिटी के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। साथ में बहुत सारी ग्रीन हाउस गैसेस का भी प्रोडक्शन होता है और बहुत सारा लैंड और वाटर रिसोर्स भी यूज होता है। इसीलिए ग्लोबल ट्रेंड एनिमल protein से प्लांट protein कंजप्शन की तरफ शिफ्ट हो रहा है धीरे धीरे। Hello everyone, this is doctor Richa. इस वीडियो में आज हम वेजिटेबल protein की बात करेंगे। हम इसमें मिल्क और प्लांट protein को कंसीडर करेंगे और protein को हम दो तरीके से समझेंगे। एक की क्वांटिटी वाइज protein कैसा है, मतलब 100 ग्राम के उस फूड सब्सटेंस में कितना protein है, और सेकंड की उस protein की क्वालिटी कैसी है। ये टॉपिक थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो सकता है, लेकिन मैं इसे सिंपल से सिंपल वे में समझाने की कोशिश करूंगी। वेजिटेबल protein समझने से पहले आप मुझे क्वेश्चन का आंसर दीजिए कि आपको क्या लगता है कि इनमें से कौन सा protein सबसे हाई क्वालिटी है। चार ऑप्शन है, गेहूं, राजमा, आलू या मटर। अगर हम protein की क्वांटिटी की बात करें तो इस टेबल में मैंने सारे protein उनकी क्वांटिटी के हिसाब से हाई टू लो में अरेंज किए हैं। तो आप देखोगे सबसे टॉप में सोयाबीन है जिसमें हर 100 ग्राम में लगभग 36 ग्राम protein है। उसके बाद राजमा है जिसमें लगभग 25 ग्राम protein है। उसके बाद बाकी सारी दालें, आलमंड या फिर चिक पीस आते हैं जिनमें protein की क्वांटिटी हाई है। इसके बाद आप नीचे आओगे तो ओट, वीट, मिलेट आते हैं, राइस उससे भी नीचे है। मिल्क में protein की क्वांटिटी और कम है और हरे मटर में भी protein की क्वांटिटी कम है। और अगर आप आलू देखोगे तो सबसे बॉटम में है और उसमें protein की क्वांटिटी सिर्फ 1.8 ग्राम पर 100 ग्राम ऑफ फूड है। अगर क्वांटिटी वाइज देखें तो सोयाबीन और राजमा दो बेस्ट protein होने चाहिए। क्या ऐसा सच में है? आइए समझते हैं। अभी हमने protein quantity की बात करी कि कितने खाद्य पदार्थ में कितना protein था। अब हम protein की क्वालिटी की बात करेंगे। क्वालिटी मतलब क्या होता है? क्वालिटी मतलब होता है कि जो protein आपने खाया है क्या वो सच में पच के आपके ब्लड में जाता है और आपके शरीर के निर्माण में हेल्प करता है। तो हम क्वालिटी दो चीजों से समझते हैं। नंबर एक, क्या आपके protein में सारे एसेंशियल अमाइनो एसिड्स हैं, और नंबर दो, क्या वो अमाइनो एसिड पच के आपके ब्लड तक पहुंचते हैं। तो ये एसेंशियल अमाइनो एसिड क्या होते हैं? कोई भी protein अमाइनो एसिड से जुड़कर बना होता है। इसमें से कुछ अमाइनो एसिड ऐसे होते हैं जो हमारा शरीर खुद नहीं बना सकता, उसे हमारे शरीर को बाहर के खाद्य पदार्थों से लेना ही होता है और इसे हम एसेंशियल अमाइनो एसिड्स कहते हैं। ये टोटल 9 एसेंशियल अमाइनो एसिड्स होते हैं और इनमें से अगर एक भी एसेंशियल अमाइनो एसिड आपकी डाइट में नहीं होगा तो आपके शरीर में protein का सिंथेसिस हो ही नहीं पाएगा। आपका शरीर वो जो भी protein आपने खाया उसे यूटिलाइज ही नहीं कर पाएगा।
फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने protein की क्वालिटी को ग्रेड करने के लिए एक स्कोर दिया है, D I A A S score, digestible indispensable amino acid score. ये D I A S S score क्या है, हम इसको समझने की कोशिश करते हैं। इसमें उन्होंने क्या किया कि हर एक protein के लिए, चलो मान लेते हैं कि उन्होंने राजमा का protein लिया, तो राजमा के protein के लिए उन्होंने पूरे के पूरे नौ एसेंशियल अमाइनो एसिड जो कि उसमें प्रेजेंट होने ही चाहिए की क्वांटिटी देखी कि इसमें वो अमाइनो एसिड कितनी मात्रा में है और वो पच रहा है या नहीं पच रहा। ऐसे करके उन्होंने हर protein के वो नौ के नौ एसेंशियल अमाइनो एसिड्स के लिए स्कोर दिया और अगर वो स्कोर उस अमाइनो एसिड के लिए सौ या उससे ज़्यादा है, इसका मतलब ये है कि इसमें वो particular amino acid adequate quantity में है और वो पचता भी है। लेकिन अगर किसी एक भी एसेंशियल अमाइनो एसिड का स्कोर कम आता है हंड्रेड से, इसका मतलब है कि उस protein में इस अमाइनो एसिड की कमी है और अगर आप उस protein को खाओगे तो आपके शरीर में ये पर्टिकुलर अमाइनो एसिड नहीं मिलने की वजह से आपके शरीर में protein का सिंथेसिस नहीं होगा और आपको protein की डेफिशिएंसी बनी रहेगी। मैं आपको और थोड़ा इजी डिटेल में समझाती हूँ। अब आप देखिए अपने स्क्रीन में देखिए कि हम केजीन protein मान लेते हैं। केजीन के सारे अमाइनो एसिड्स की वैल्यू हंड्रेड से ऊपर है और इसका D I S score one one seven है और इसमें किसी भी अमाइनो एसिड की कमी नहीं है। मतलब कि अगर आप मिल्क protein यूज करते हो तो आपको कंप्लीट protein मिलेगा, सारा का सारा अमाइनो एसिड मिलेगा और सारा आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब होगा। अच्छा, और सेकंड एग्जांपल कंसीडर करते हैं। हम सेकंड एग्जांपल सोयाबीन लेते हैं, जिसमें अभी हमने देखा कि quantity of protein is very high, लेकिन अगर आप उसकी क्वालिटी की बात करोगे तो आप देखो इसमें मीथियोनिन और सिस्टीन जो सल्फर अमाइनो एसिड होते हैं उनकी कमी है और इसका जो ओवरऑल DIAS स्कोर है वो 91 है, मतलब ये 100 के नीचे है, इसमें लिमिटेशंस है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आप हरा मटर देखो अपनी स्क्रीन में। अगर आप हरे मटर को कंसीडर करते हो तो आप देखोगे कि इसमें भी मीथियोनिन या सिस्टीन अमाइनो एसिड की कमी है और इसका ओवरऑल DIAS स्कोर 70 है, मतलब ये सोयाबीन से इंफीरियर protein है क्वालिटी वाइज। हम इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं। आप फिर से टेबल में ध्यान दो कि अगर आप corn, rice, wheat, oat, barley, peanut या मिलेट की बात करते हो तो इन सब में लाइसिन नाम के अमाइनो एसिड की डेफिशिएंसी है। मतलब अगर आप सिर्फ यही फूड सोर्स अपनी डाइट में खाते हो तो आपको कभी भी लाइसिन अमाइनो एसिड ही नहीं मिलेगा और आपको हमेशा protein की कमी बनी रहेगी। अब हम दालों की बात करते हैं। आप फिर से अपनी स्क्रीन में देखिए कि अगर आप राजमा, फावा बीन, लेंटिल, सफ़ेद चने, मटर, सोयाबीन इनमें से कोई भी दाल खाते हो तो आपके शरीर में हमेशा मीथियोनिन और सिस्टीन अमाइनो एसिड या सल्फर अमाइनो एसिड की कमी बनी रहेगी। बहुत अच्छे से अगर आपने समझा तो हमारे जितने भी ग्रेन्स हैं, सीरियल्स हैं, उसमें लाइसिन अमाइनो एसिड नहीं है और जितनी भी हमारी दालें हैं उसमें सिस्टीन और मीथियोनिन नहीं है। लेकिन अगर आप दाल राइस को मिला दोगे तो आपका पूरा का पूरा protein quality wise complete हो जाएगा। इसलिए हमेशा से दाल और राइस को एक साथ खाने का भी ट्रेडिशन है। जिन भी फूड सब्सटेंसेस का डीआईएस स्कोर 100 से ऊपर है वो एक्सीलेंट quality protein में आते हैं। इसमें हमारा मिल्क protein और के, केजीन आता है जो भी एक अपने आप में मिल्क protein है, और इसमें सरप्राइजिंगली पोटैटो आता है। आलू जिसमें protein की क्वांटिटी बहुत कम है, लीस्ट 1.8 ग्राम पर 100 ग्राम में, उसकी protein quality is very high, उसमें सारा अमाइनो एसिड और पूरा पचता है। इसके बाद में जिनका भी DISS स्कोर 75 से 100 के बीच है वो हाई quality protein आते हैं। इसमें सोयाबीन आता है जिसमें क्वांटिटी भी हाई है और क्वालिटी भी हाई है, तो ये अपने आप में एक अच्छा सोर्स है। लेकिन सोयाबीन में आपको मीथियोनिन और सिस्टीन या सल्फर कंटेनिंग अमाइनो एसिड की कमी है, तो सोयाबीन अगर आप अकेले कंज्यूम करोगे तो आपको डेफिशिएंसी रहेगी। तो इसके साथ आप और कोई और protein प्रोडक्ट जिसमें इन दोनों अमाइनो एसिड की कमी नहीं हो, जैसे कि सारे सीरियल्स, मेज, बार्ले, ग्रेन्स और हमारा राइस, वीट, कुछ भी मिक्स कर सकते हो। और बाकी सारे के सारे protein less than 75 DIS score में आते हैं और इसमें नो क्लेम क्वालिटी है, क्योंकि Vegetable Protein Sources अपने आप में कंप्लीट नहीं है। आलू के अलावा जितने भी वेजिटेबल सोर्सेज हैं उसमें किसी ना किसी अमाइनो एसिड की डेफिशिएंसी जरूर है। और आल, आलू आप एज अ protein सोर्स नहीं यूज कर सकते क्योंकि क्वांटिटी इज वेरी लेस। आपको अपने बॉडी वेट से point eight to one gram पर केजी, मतलब 60 से 70 ग्राम पर डे का protein रिक्वायर्ड है। तो 100 ग्राम आलू में तो सिर्फ 1.8 या आप 2 ग्राम भी मान लो तो भी आपको कितना आलू खाना पड़ेगा कि आपको 70 ग्राम protein मिले। तो हम क्या कर सकते हैं, हम कंबाइन कर सकते हैं ऐसे फूड सोर्सेज को जिनमें अलग-अलग अमाइनो एसिड की कमी है, ताकि वो दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करके अमाइनो एसिड की कमी को पूरा कर दें। आप ये कॉम्बिनेशन खुद भी ढूंढ सकते हो। आप जो भी protein सोर्स यूज करते हो आप उसका DISS स्कोर देख लो और देख लो कि उसमें कौन से अमाइनो एसिड की कमी है और कोई दूसरा protein सोर्स जिसमें उसका अमाइनो एसिड हो उसके साथ मिक्स कर दो। एक लिस्ट मैं आपको दे रही हूँ जो आपको हेल्प करेगी कॉम्बिनेशन में, वो आप चेक करें। अगर आप मटर के साथ वीट को मिक्स करोगे 60-40 रेशियो से तो आपका DIS स्कोर 85 हो जाएगा। अगर आप मटर के साथ में वीट और पोटैटो को मिक्स करोगे 25 25 50 के रेशियो से तो पूरा स्कोर 100 हो जाएगा और एक कंप्लीट protein बन जाएगा। तो आलू मटर की सब्जी और रोटी is a complete Good quality protein. Soybean के साथ आप वीट, ओट, बार्ले, मिलेट कुछ भी मिक्स कर सकते हो, क्योंकि दोनों में अलग अलग की कमी है, तो वो भी अपने आप में कंप्लीट protein बन जाएंगे। मिल्क अपने आप में कंप्लीट protein है। अगर आप मिल्क प्रोडक्ट्स लेते हो तो आप किसी भी protein के साथ में मिल्क को मिक्स कर सकते हो। आप दालों के साथ में सीरियल्स मिक्स कर सकते हो। आप सिर्फ राजमा खाली मत खाओ, आप राजमा के साथ में कोई भी चीज एक, जैसे वीट हो गया, बार्ले हो गया, ओट, राइस, ये मिक्स कर सकते हो, ये एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर देंगे। प्लांट protein के कुछ बेनिफिट्स हैं, जैसे कि अगर आप प्लांट protein का कंजप्शन करते हो तो आपकी लिपिड प्रोफाइल अच्छी रहती है, एलडीएल कोलेस्ट्रॉल जो हमारे लिए खराब है उसका लेवल नहीं बढ़ता, ओबेसिटी और मेटाबॉलिक सिंड्रोम्स के रिस्क कम हो जाते हैं, आपकी किडनी की हेल्थ अच्छी होती है, ये किडनी के लिए बड़ा हेल्पफुल होता है, डायबिटीज़ में डायबिटिक कंट्रोल अच्छा होता है और डायबिटीज़ होने के रिस्क कम होते हैं। यूएस में एक स्टडी की गई थी जिसमें लगभग 6 लाख लोगों को इंक्लूड किया गया था। इसमें 50 से 70 साल तक की उम्र के लोग थे जिन्हें अगले 15 से 20 सालों तक फॉलो किया गया और ये देखा गया कि इनमें से जो लोग प्लांट बेस्ड डाइट लेते थे उनकी डेथ हार्ट अटैक या स्ट्रोक की वजह से कम हुई थी एज कंपेयर जो एनिमल बेस्ड डाइट लेते थे। कोलोरेक्टल कैंसर या बड़ी आंत का कैंसर उन लोगों में जो एनिमल प्रोडक्ट या रेड मीट का कंजप्शन करते हैं हाई होता है, बल्कि जो लोग प्लांट प्रोडक्ट खाते हैं उनमें इस कैंसर का रिस्क काफी कम होता है। सोयाबीन protein में आइसोफ्लेवोन नाम का एक सब्सटेंस होता है जो केमिकली ईस्ट्रोजन के जैसा होता है और बड़ा इसको लेकर के कंट्रोवर्सी है कि सोयाबीन में ईस्ट्रोजन होता है। ये अपने आप में एक पूरा डिफरेंट टॉपिक है, मैं इनको अपने आने वाले अपकमिंग वीडियोस में कवर करूंगी। होप आपको क्लैरिटी हुई होगी कि protein की कैसे सिर्फ क्वांटिटी नहीं क्वालिटी भी इंपॉर्टेंट है और आप वाइसली आप अपना protein चूज कर पाएंगे जो आपकी डेली रिक्वायरमेंट फुलफिल करे और सारे अमाइनो एसिड्स आपको प्रोवाइड कर सके। फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछें, मैं आपके क्वेश्चंस के आंसर करने की कोशिश करूंगी। अगर आप अर्जेंट रिप्लाई चाहते हो तो आप हमारी फैमिली के मेंबर बने, हमारी मेंबरशिप ज्वाइन करें। आप सभी खुश रहें, 20 मिनट्स वॉक कंटिन्यू रखें।